नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। आप सभी के लिए यहाँ पर फूड इंस्पेक्टर के लिए प्रैक्टिस सेट लेकर आया हूँ, जो कि भारत का इतिहास एवं स्वतंत्रता आंदोलन के मोस्ट इम्पोर्टेंट यहाँ पर 50 प्रश्न हैं, जो कि टॉप के प्रश्न हैं, सभी सिलेक्टेड प्रश्न हैं। तो आइए देखते हैं और आपके एग्ज़ाम में जो होने वाले उसमें यह महत्वपूर्ण भूमिका यहाँ पर रहेगा। तो चलिए देखते हैं। दोस्तों, चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही साथ बेल घंटे के ऑल बटन को भी प्रेस कर कर रखे रहें, ताकि जब भी मैं इसी तरह का कोई वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक अवश्य पहुंचे। एवं खाद्य निरीक्षक का बहुत सारा प्रैक्टिस सेट आपको नीचे मिल जाएगा, आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जाकर देख सकते हैं या प्लेलिस्ट में भी आपको यह मिल जाएगा। यह प्रश्न व्यापम के हर एग्जाम में काम आएंगे, तो आप अच्छे से देखिए, जिसकी भी आप तैयारी कर रहे हैं सभी में इसका उपयोग यहाँ पर रहेगा। तो सबसे पहला यहाँ पर प्रश्न है जो कि सूची ए को सूची दो से मिलानी है। तो आइए देखते हैं। सबसे पहला यहाँ पर ए है हड़प्पा और कालीबंगा, उसके बाद लोथल, फिर रोपड़। तो उसका करेक्ट आंसर यहाँ पर ए हो जाएगा, जो कि सही है। आपका हड़प्पा रावी नदी के किनारे है और उसके बाद कालीबंगा है जो कि घग्गर नदी के, और फिर लोथल है यहाँ पर भगो नदी के किनारे, और उसके बाद रोपड़ सतलज नदी। तो उसका आंसर यहाँ पर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है दूसरा, अध्यात्म ज्ञान के विषय में नचिकेता और यम का संवाद किस उपनिषद में प्राप्त होता है? तो ए है बृहदारण्य उपनिषद, छांदोग्य उपनिषद, कठोपनिषद या केन उपनिषद। तो उसका करेक्ट आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा, जो कि सही आंसर है। अगला प्रश्न है तीसरा नंबर, एक उन्नत जल प्रबंधन व्यवस्था का साक्ष्य प्राप्त हुआ है तो आलमगीरपुर से, धौलावीरा से, कालीबंगा से या लोथल से। तो उसका करेक्ट आंसर यहाँ पर बी हो जाएगा, आपका धौलावीरा से यहाँ पर प्राप्त हुआ है। अगला प्रश्न है, महान धार्मिक घटना महामस्तकाभिषेक निम्नलिखित में से किससे संबंधित है और किसके लिए की जाती है? तो बाहुबली है, बुद्ध है, महावीर है या नटराज है। तो चार का यहाँ पर करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, बाहुबली के लिए यहाँ पर की जाती है। अगला प्रश्न है यहाँ पर पांचवा नंबर, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक कालिदास द्वारा लिखित नहीं है? तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि लिखित नहीं है पूछा है, तो मेघदूत है, कुमार संभव है, उत्तर रामचरितम है या ऋतु संहार है। तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा, ऋतु उत्तर रामचरित इनके द्वारा नहीं लिखी गई है। अगला प्रश्न है छठवां नंबर, निम्नलिखित में कौन से सही सुमेलित है सुमेलित है? तो आपको यहाँ पर देखना कि कौन सा सही सुमेलित है। तो मृच्छकटिकम है, बुद्ध चरित है, मुद्रा राक्षस है या हर्ष चरित। तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पर छः का बी हो जाएगा एक, तीन और चार, जो कि यहाँ पर सुमेलित है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में किस शासक ने विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की है? तो गोपाल है, देवपाल है, महिपाल है या धर्मपाल है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, अधिकांश एग्जामों में पूछे जाते हैं। तो सात का यहाँ पर करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, धर्मपाल यहाँ पर करेक्ट आंसर है। अगला है, मध्यकालीन भारत के आर्थिक इतिहास के संदर्भ में अरघट्टा किसे निरूपित करता है? तो बंधुआ मजदूर, सैन्य अधिकारियों को दिए गए भूमि अनुदान, भूमि की सिंचाई के लिए प्रयुक्त जल चक या कृषि भूमि में बदली गई बंजर भूमि। तो यहाँ पर आठ का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, जो कि सही है। अगला प्रश्न है, चंगेज खां के अधीन मंगोलों ने भारत पर आक्रमण किया तो बलबन के शासन में, फिरोज तुगलक के शासनकाल में या इल्तुतमिश के शासनकाल में या मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में। जो चंगेज खां था के अधीन जो मंगोल थे तो भारत पर कब आक्रमण किया था? तो नौ का यहाँ पर करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, इल्तुतमिश के शासनकाल में यहाँ पर क्या किया था? आक्रमण किया था। अगला प्रश्न है, दिल्ली के किस मुस्लिम शासक के निधन पर एक इतिहासकार ने कहा राजा को प्रजा से मुक्ति मिली व उन्हें राजा से? तो बलबन है, मोहम्मद बिन तुगलक है, अलाउद्दीन खिलजी है या शेर शाह। तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पर बी हो जाएगा, मोहम्मद बिन तुगलक। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध विजय विट्ठल मंदिर जिसके छप्पन तक्षित स्तंभ संगीत में स्वर निकालते हैं कहाँ अवस्थित है, कहाँ स्थित है? तो बेलूर है, भद्राचलम है या हम्पी है, श्री रंग है। तो ग्यारह का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, हम्पी में यह स्थित है मंदिर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, सल्तनत काल में फवाजिल का अर्थ क्या है? तो बारह का यहाँ पर करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, जो फवाजिल का है इक्तादारों द्वारा सरकारी खजानों में जमा की जाने वाली अतिरिक्त राशि है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित लिखित अवतरण पर ध्यान दीजिए। तो यहाँ पर अवतरण दिया है कि अपने लगभग तीस वर्ष के व्यापक यात्री जीवन में उसने पूर्वी गोलार्ध के विस्तृत भूभाग की यात्रा की और देखा कि आज कोई कुल चवालीस देश आते हैं, कुल मिलाकर लगभग तिहत्तर सौ मील की दूरी चलकर पार की। पूर्व आधुनिक काल का संसार का सबसे बड़ा वह यात्री कौन था जिसका वर्णन ऊपर के अवतरण में लिखित है या है? तो उसका करेक्ट आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा, इब्न बतूता, जिसके बारे में यह लिखा गया जिन्होंने तिहत्तर हजार मील की दूरी पार की है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा एक सही काल कालानुक्रम है? तो शंकराचार्य, रामानुजाचार्य चैतन्य, रामानुजानुज शंकराचार्य चैतन्य, रामानुज चैतन्य शंकराचार्य, शंकराचार्य चैतन्य रामानुज। तो उसका यहाँ पर करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, जो कि सही है। अगला प्रश्न है, पंद्रह नंबर, जिस सूफी संत की मान्यता थी कि भक्ति संगीत ईश्वर के निकट पहुंचने का एक साधन है वह है तो मोइनुद्दीन चिश्ती, बाबा फरीद, सैयद मोहम्मद गेसुराज या शाह आलम बुखारी। तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पर ए हो जाएगा, मोइनुद्दीन चिश्ती। अगला प्रश्न है, मात्र एक मुट्ठी बाजरे के चक्कर में मैंने अपना साम्राज्य खो दिया होता, इस कथन को आप किस मध्यकालीन शासक से संबंध करेंगे? तो अलाउद्दीन खिलजी है, मोहम्मद तुगलक है, शेरशाह सूरी है या औरंगजेब। तो उसका करेक्ट आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा, शेरशाह सूरी। अगला प्रश्न है, हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप की सेना के सेनापति कौन थे? तो अमर सिंह, मान सिंह, हकीम खां या शक्ति सिंह। तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पर हकीम खां सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अकबर ने दीन इलाही किस वर्ष में प्रारंभ किया? तो 1570, 1578, 1581, 1582। ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, 1582। अगला प्रश्न है, मुगल चित्रकला किसके राज्यकाल में अपनी पराकाष्ठा पर पहुंची? तो हुमायूं है, अकबर है, जहांगीर है या शाहजहां। तो 19 का करेक्ट आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा, जहांगीर के काल में यहाँ पर पहुंची थी। अगला प्रश्न है, पहाड़ी school, Rajput school, Mughal school और कांगड़ा स्कूल निम्नलिखित में से किस कला की विभिन्न शैलियों को दर्शित करते हैं? तो शिल्पकला है, चित्रकला है, नृत्य है या संगीत है। तो इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, चित्रकला। अगला प्रश्न है, भारत के इतिहास के संदर्भ में अब्दुल हमीद लाहौरी कौन थे? तो अकबर के शासनकाल में एक महत्वपूर्ण सैन्य कमांडर, शाहजहां के शासनकाल का एक राजकीय इतिहासकार या औरंगजेब का एक महत्वपूर्ण सामंत तथा विश्वासपात्र या मोहम्मद शाह के शासन में एक इतिवृत्ताकार तथा कवि था। तो इसकी इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, शाहजहां के शासनकाल का एक राजकीय इतिहासकार था कौन? अब्दुल हमीद लाहौरी। अगला प्रश्न है, नस्तालिक है, तो नस्तालिक क्या है? तो 22 का यहाँ पर करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। नस्तालिक क्या है? एक प्रकार की फारसी लिपि जो मध्यकालीन भारत में प्रयुक्त होती थी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सी जोड़ी मुगल एवं मराठा कालीन युद्ध तथा वर्ष यहाँ पर क्या है, सुमेलित है? तो यहाँ पर 23 है, चौसा का युद्ध 1938 है, कन्नौज का युद्ध उन्नीस सौ, सॉरी, चौसा का युद्ध 1538, कन्नौज का युद्ध 1539 है, हल्दी घाटी का युद्ध 1576 है, खानवा का युद्ध सोलह सौ सत्तावन। तो यहाँ पर सुमेलित है, आपको बताना है। तो यहाँ पर 23 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, हल्दी घाटी का युद्ध 1576, यह सही है। अगला प्रश्न है, शिवाजी के अष्टप्रधान का जो सदस्य विदेशी मामलों की देखरेख करता था वह पेशवा था, अमात्य था, पंडित राव था या सुमन था? तो उसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, वह क्या था? सुमन था। अगला प्रश्न है, पच्चीसवां नंबर, किस मुगल सम्राट के काल में इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में सर्वप्रथम कारखाना स्थापित किया? तो अकबर है, जहांगीर है, शाहजहां या औरंगजेब। तो 25 का यहाँ पर करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, जहांगीर के काल में यहाँ पर ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की गई थी, कारखाना खोली गई थी। भारत में फ्रांसीसियों ने अपना सबसे पहला कारखाना निम्न स्थानों में कहाँ लगाया? सूरत है, पुलकिट है, कोचीन है, कासिम बाजार। तो उसका करेक्ट आंसर यहाँ पर सूरत हो जाएगा। उसका नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न यूरोपीय शक्तियों ने भारतीय व्यापार में समय समय पर प्रवेश किया। तो अंग्रेज है, डच है, फ्रांसीसी है, पुर्तगाली है। तो आपको यहाँ पर क्रम में लगाना है कि उसके कूट के अनुसार प्रवेश का सही तिथि क्रम निर्धारित करना है। तो सबसे पहले कौन आया था इसको आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, सबसे पहले कौन आया था, उसके बाद लास्ट में कौन आया है। तो 27 का यहाँ पर करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, 4 2 1 3। मतलब सबसे पहले यहाँ पर जो पुर्तगाली आए, उसके बाद फिर डच आए, फिर आपका अंग्रेज, उसके बाद फिर फ्रांसीसी। अगला प्रश्न है अट्ठाईसवां नंबर, अठारह अठारहवें शतक में भारत में लड़े गए, मतलब अठारहवें शताब्दी में भारत में लड़े गए युद्धों का निम्न में से सही कालानुक्रम कौन सा है? तो वांडीवाश का युद्ध, अंबर का युद्ध, वांडीवाश का युद्ध या अंबर का युद्ध। यहाँ पर कालक्रम दिया है तो सही आप देखना है हमको कि सही कौन सा है। तो उसका करेक्ट आंसर यहाँ पर बी हो जाएगा, अंबर का युद्ध, उसके बाद प्लासी का युद्ध, फिर वांडीवाश का युद्ध, फिर बक्सर का युद्ध। अगला प्रश्न है, लॉर्ड वेलेजली द्वारा लागू की गई सहायक संधि व्यवस्था के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन लागू नहीं होता? तो 29 का यहाँ पर करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, कंपनी के लिए एक नियत आय का प्रबंध करना। बाकी यहाँ पर सब क्या है, सही है। अगला प्रश्न है, ब्रिटिश मतलब भारत में ब्रिटिश शासन के दौरान निम्नलिखित राष्ट्रीय राज्यों के विलय क्रम पर विचार कीजिए। तो यहाँ पर झांसी है, संबलपुर है या सतारा है। तो यहाँ पर 30 का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, 3 2 1। अगला प्रश्न है, इल्बर्ट बिल विवाद किससे संबंधित है या किससे संबंधित था? तो यहाँ पर देखते हैं जो 31 है उसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो 31 का यहाँ पर करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, क्योंकि यूरोप के लोगों के मामलों की सुनवाई करने के लिए भारतीय न्यायाधीशों पर लगाई गई अयोग्यता को हटाया जाना। अगला प्रश्न है, किसकी पदावधि में महिलाओं तथा बच्चों की कार्य अवधि के घंटे को सीमित करने तथा स्थानीय शासक को आवश्यक नियम बनाने के लिए प्राधिकृत करने के लिए प्रथम फैक्ट्री अधिनियम का अधिग्रहण किया गया? तो लॉर्ड लिटन है, लॉर्ड बेंटिंक है, लॉर्ड रिपन है, लॉर्ड कैनिंग। तो किसके शासनकाल में यह हुआ? तो 32 का यहाँ पर करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, लॉर्ड रिपन के शासनकाल में। अगला प्रश्न है, किसके प्रशासन काल में स्थायी बंदोबस्त प्रारंभ किया गया था?
तो वारेन हेस्टिंग है, लॉर्ड कॉर्नवालिस है, सर जॉन शोर या लॉर्ड वेलेजली। तो स्थायी बंदोबस्त, तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पर बी हो जाएगा, लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय में यह प्रारंभ किया गया था। अगला है, रैयतवाड़ी बंदोबस्त के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, किसानों द्वारा लगान सीधे सरकार को दिया जाना था, सरकार रैयत को पट्टे देती थी, कर लगान लागने लगाने के पूर्व भूमि का सर्वेक्षण और मूल्य निर्धारण किया जाता था। तो इनमें से कौन सा सही है कथन, यह हमको बताना है। तो यहाँ पर चौंतीस का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, एक दो तीन तीनों यहाँ पर क्या है, सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन भारत में उपनिवेशवाद के आर्थिक आलोचक थे? तो दादा भाई नौरोजी, जी सुब्रमण्यम अय्यर या आर सी दत्त। तो इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर पैंतीस का हो जाएगा, डी हो जाएगा, एक दो तीन यहाँ पर तीनों क्या थे, आलोचक थे। अगला प्रश्न है, आर्थिक तौर पर उन्नीसवीं शताब्दी में भारत पर अंग्रेजी शासन का एक परिणाम था। तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिया है, तो छत्तीस का यहाँ पर करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, भारतीय कृषि की वाणिज्यीकरण। अगला प्रश्न है सैंतीसवें नंबर, वर्ष अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के संदर्भ में निम्नलिखित में से किसे उसके मित्र ने धोखा दिया तथा जिस जिसे अंग्रेज द्वारा बंदी बनाकर मार दिया? तो नाना साहब, कुंवर सिंह, खान बहादुर या तात्या टोपे। तो उसका करेक्ट आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा, तात्या टोपे थे। अगला प्रश्न है, कुंवर सिंह अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के एक प्रमुख नायक थे, वह निम्नलिखित में से किससे संबंध थे? बिहार से, मध्य प्रदेश, राजस्थान या उत्तर प्रदेश। तो उसका करेक्ट आंसर बिहार हो जाएगा, क्योंकि बिहार से संबंधित है। अगला प्रश्न है, सूची अठारह सौ सत्तावन के विप्लव के नायक को सूची दो से उसके कार्यक्षेत्र से सुमेलित कीजिए। तो यहाँ पर बख्त खां है, मौलवी अहमदुल्ला है, कुंवर सिंह है, नाना साहब। तो कहाँ कहाँ से संबंधित थे? तो उनतालीस के यहाँ पर करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, जो कि सही है। मतलब बख्त खां दिल्ली का शासक था, उसके बाद मौलवी अहमदुल्ला अहमद अवध के, और कुंवर सिंह यहाँ पर आरा के, और आपका नाना साहब कानपुर। तो ये आपका सही आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, संथाल विद्रोह के शांत हो जाने के बाद औपनिवेशिक शासक शासन द्वारा कौन से उपाय किए गए? तो यहाँ पर संथाल परगना नामक राज्य क्षेत्रों का सृजन किया गया, किसी संथाल का गैर संथाल को भूमि अंतरण करना गैरकानूनी हो गया। तो फोर्टी का यहाँ पर करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, एक और दो यहाँ पर क्या है, सही यहाँ पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर इकतालीस नंबर, भारत में उन्नीसवीं शताब्दी के जनजाति विद्रोह के लिए निम्नलिखित में से कौन से तत्व ने साझा मुहैया कराया? तो यहाँ पर चार ऑप्शन है, तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा, जनजाति समुदाय की प्राचीन भूमि संबंधी व्यवस्था का संपूर्ण यहाँ पर निवारण। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए। तो यहाँ पर चार घटना दी गई है, नील विद्रोह, संथाल विद्रोह और दक्कन दंगे या सिपाही विद्रोह। तो इन घटनाओं का सही काल कालानुक्रम जमाना है। पहले कौन सा हुआ था, तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिया है। तो इसका करेक्ट आंसर बयालीस का डी हो जाएगा, जो कि क्या है, सही है आपका दो चार एक तीन। अगला प्रश्न है, कूट में यहाँ पर दिया है, निम्नलिखित में किस किससे किनसे भारत में अंग्रेजी शिक्षा की नींव पड़ी? तो अठारह सौ तेरह charter act, general committee of public instruction, प्राच्यविद या अलंगविद विवाद। तो तिरालीस का यहाँ पर करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, जो कि सही है, तीनों यहाँ पर सही है। अगला प्रश्न है, डेविड हेरर और अलेक्जेंडर डफ के साथ मिलकर निम्नलिखित में से किसने कलकत्ता में हिंदू कॉलेज की स्थापना की? तो यहाँ पर चार ऑप्शन है, तो चौवालीस का करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, राजा राम मोहन राय ने यहाँ पर कॉलेज की स्थापना की। फारसी साप्ताहिक मिरातुल अखबार को प्रकाशित करते थे तो लाला लाजपत राय, राजा राम मोहन राय, सर सैयद अहमद खान या मौलाना शिबली नोमानी। तो उसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, राजा राम मोहन राय करते थे। भारती द्वारा अंग्रेजी भाषा में प्रकाशित प्रथम समाचार पत्र था तो Hindu Patriot, the Hindu, Young India या नेटिव ओपिनियन। तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पर ए हो जाएगा, हिंदू पैट्रियाट। अगला प्रश्न है, मराठी पाक्षिक बहिष्कृत भारत किस किसने आरंभ किया था? तो बाल गंगाधर तिलक है, बी आर अंबेडकर है, बी डी सावरकर है, गोपाल कृष्ण गोखले। तो उसका करेक्ट आंसर यहाँ पर बी आर अंबेडकर हो जाएगा, जो कि सही है, बी आर अंबेडकर बी। अगला है, भारतीय राष्ट्रवाद का पैगंबर माना जाता है एम के गांधी को, राजा राम मोहन राय को, रविन्द्रनाथ टैगोर को, दयानंद सरस्वती को। क्या है भारतीय राष्ट्रवाद का पैगंबर? तो उसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, राजा राम मोहन राय को माना जाता है। अगला प्रश्न है, M C Setalvad, B N Rao तथा अल्लादी कृष्णा स्वामी अय्यर प्रख्यात थे। तो स्वराज पार्टी के, All India National Labour Federation, Madras Labour Union के या सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी के। तो उसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी के क्या थे, यहाँ पर प्रख्यात सदस्य थे। अगला प्रश्न है, पचास निम्नलिखित कथनों को ध्यानपूर्वक पढ़िए। तो यहाँ पर सबसे पहला ब्रह्म समाज एकेश्वरवाद का समर्थन करता था। आर्य समाज ने शिक्षा के विकास में योगदान दिया। रामकृष्ण मिशन की स्थापना स्वामी विवेकानंद ने की। तो नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। तो पचास करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, एक दो तीनों यहाँ पर क्या है, सही है। अगला प्रश्न है, तो यहाँ पर इस तरह यहाँ पर टोटल पचास प्रश्न जो कि इतिहास के मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, जो आपके आने वाले एग्जाम फूड इंस्पेक्टर या पीएससी या जितने भी व्यापम के एग्जाम हैं, इन सभी के लिए यह आपके लिए उपयोगी साबित होंगे। तो आप अच्छे से देखिए, अच्छे से पढ़िए और चैनल में ऐसे ही बने रहिए। चैनल को सब्सक्राइब कर कर।